ब्रेज के चर्चित आचार ये कौशिक जी महराज माईहर में माँ शारदा के दरबार में माथा टेकने पहुंचे माँ शारदा के बारे में मानिता है कि जो माँ के दरबार में आता है वो सुख समर्दी माँ से प्राप्त कर लिता है नवरात्री में मा शारदा के दरवार में भक्तों का तांता देखने को मिल रहा है सुबै से ही भक्त मा के चर्णों में माथा टिकने पहुंच जा रहे हैं इस बीच ब्रंदामन मुत्रा के आचार ये कौशिक जी महराज भी अपनी कामना को लेकर मा के पास पहुंचे उन्होंने मा के चर्णों में माथा टिकते हुए माई से आचिरबाद प्राप्त किया इस बीच उनके साथ दरजनों की संख्या में उनके शिष्ष भी मौजूद रहे दरशन बहुत अच्छे हुए हैं और बहुत आनंद हुआ है अपने आपको ब्रह्म में समायत कर देना अपनी उर्जा को उपर की त्रब लेकर के जाना यही ब्रह्मचारणी करत है अपनी शक्ति का पतन नहीं होना चाहिए, अपनी सक्ति का उत्थान होना चाहिए अपनी सक्ति गल्थ जगे पर न लगे, अपनी शक्ति अच्छी जगे पर लगे ब्रह्मचारणी का यही मतलब आज मा का ब्रह्मचारणी का दिवस है और भक्तों में विशेश उत्सा के साथ मा की भक्ती कर मा की दर्शन कर मन मांचित फल पा रहे हैं भक्तों की संक्या तो मा की दर्वार में निरंतर बढ़ती जा रही है लाखों की संक्या में मा की भक्त आ रहे हैं नवरात्री के परवर में मा की विशेश क्रिपा बरस्ती है, तो भक्तगर्ण अपने अपने तरीके से यथा शक्ती मा की भुक्ती करके, ब्रत, अत्यादी, गुर्गा सर्फती का पाट कर, अखन जोड जलाके मा की भुक्ती करते हैं और वनमांचित फल पाते हैं.